जैसलमेर का किला भारत के प्रमुख किलों में से एक है, जिसे यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में भी शामिल किया गया है। जैसलमेर का किला जैसलमेर शहर का सबसे लोकप्रिय पर्यटक स्थल है, जिसकी गिनती दुनिया के सबसे बड़े किलों में की जाती है। तिरुकुटा पहाड़ी पर स्थित जैसलमेर का किला का निर्माण ग्यारह में राव जैसल द्वारा करवाया गया था, जो कि जैसलमेर के सबसे शक्तिशाली शासकों में से एक था। थार रेगिस्तान के सुनहरे हिस्सों पर स्थित होने के कारण इस किले को सोनार किला या स्वर्ण किले के नाम से भी जाना जाता है। पिछली कुछ शताब्दियों में इस किले ने कई लड़ाइयों को देखा है और राजस्थान में शानदार किलों में से एक होने का गौरव सफलतापूर्वक प्राप्त किया है। जैसलमेर किले से एक और जुड़ी दिलचस्प बात यह है कि एक जासूसी उपन्यास जैसलमेर के किले पर आधारित था, जो एक प्रसिद्ध भारतीय निर्देशक सत्यजीत रे द्वारा लिखा गया था, जिसे बाद में सोनार किला नामक फिल्म में परिवर्तित कर दिया गया। जैसलमेर का किला थार रेगिस्तान की सुनहरी रेत पर बसा हुआ न केवल एक किला है, बल्कि घरों, मंदिरों, दुकानों और रेस्तरां के साथ एक मिनी टाउन है। एल जैसलमेर का किला जैसलमेर में घूमने के लिए सबसे आकर्षक जगहों में से एक है, जो पर्यटकों के साथ साथ इतिहास शौकीनों को भी आकर्षित करता है। जैसलमेर किला वर्ष ग्यारह सौ छप्पन ईस्वी में रावल जैसल नामक भाटी राजपूत शासक द्वारा बनाया गया था, जिसने अपने भतीजे भोजदेव को गद्दी से उतरने के लिए गौर के सुल्तान के साथ साजिश की थी। किले ने कई लड़ाइयों और युद्धों की पृष्ठभूमि के रूप में कार्य किया है। दिल्ली के सुल्तान द्वारा दो मुस्लिम आक्रमणों के बाद बारह सौ छिहत्तर ई में महारावल जेतासी द्वारा किले की रक्षा संरचना के रूप में रंगबुर्ज को किले में जोड़ा गया था। तेरहवीं शताब्दी में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा किले पर फिर से हमला किया गया, जिसने राजपूत महिलाओं को आत्महीनता के लिए मजबूर कर दिया। 1541 में हुमायूं के हमले के बाद मुगल के खिलाफ रावल की अवज्ञा अंततः टूट गई और उसने अपनी बेटी की शादी अकबर से की, जो हुमायूं का उत्तराधिकारी था। मध्ययुगीन काल में सिल्क मार्ग के साथ जैसलमेर का किला एक महत्वपूर्ण व्यापार और व्यावसायिक पड़ाव बन गया था। जैसलमेर किला इस्लामी और राजपुताना शैली की वास्तुकला का एक अद्भुत देहाती संरचना है। स्वर्ण किले के परिसर में कई इमारतें जैसे महल, मंदिर, घर, कुएं, हवेलियां शामिल है, जिन्हें हल्के पीले बलुआ पत्थरों से तैयार किया गया था, जिसमें एक जटिल नक्काशी और डिजाइन युक्त बालकनी, खिड़कियां और हवेलियों में मेहराब की सजावट दिखाई देती है। किले में हवा पोल, गणेश पोल, रंग पोल और जवाहर पोल जैसे कई प्रवेश द्वार हैं जो विशिष्ट और उत्कृष्ट रूप से तैयार किए गए हैं, और जिगजैग मार्ग पर अंतिम द्वार दशहरा चौक की ओर जाता है। सोनार किला किले का मुख्य आकर्षण महारावल पैलेस है, जो अपने संगमरमर के सिंहासन के लिए लोकप्रिय है, जिसके ठीक सामने ताजिया टॉवर नामक पांच मंजिला टॉवर स्थित है। किले का एक अन्य प्रमुख आकर्षण जवाहर पैलेस है, जिसमें एक शानदार डिजाइन और वास्तुकला है। जवाहर पैलेस को प्राचीन समय में शाही निवास के रूप में इस्तेमाल किया गया था। जैसलमेर का किला मुस्लिम और राजपूत दोनों वास्तुकला शैलियों को समेटे हुआ है। ग्यारह सौ छप्पन पू किला कई हिंदू और बाद में मुस्लिम राजाओं के हाथों में था, जिन्होंने इसकी वास्तुकला में योगदान दिया था।
जैसलमेर के किले की दीवारें सुबह के समय सूरज की किरणों से छलनी हो जाती हैं, जिससे यह विशाल महल पीले रेगिस्तान के दृश्य में अदृश्य हो जाता था। इसका उपयोग राजाओं ने अपने दुश्मनों से किले को बचाने के लिए किया था। जैसलमेर का किला भारत का एकमात्र किला है जिसमें लोग किले के परिसर में रहते हैं और दुकानों को व्यावसायिक उद्देश्यों के लिए स्थापित किया गया है। किले के परिक्षेत्र में होटल और एक पुरानी हवेली भी है। किले की दीवारों की मुख्य तीन परतें हैं। पहली दीवार में नींव को मजबूत करने के लिए ठोस पत्थर के ब्लॉक थे। दूसरी दीवार किले की संपूर्णता के आसपास चलती है, जो एक रक्षात्मक अवरोधक के रूप में कार्य करती है और तीसरी दीवार का इस्तेमाल सैनिकों द्वारा बड़े पैमाने पर पत्थर फेंकने और दुश्मनों पर उबलते हुए तेल या पानी डालने के लिए किया जाता था, एल जो अक्सर दूसरी और तीसरी दीवार के बीच फंस जाते थे। जैसलमेर का किला पर्यटकों के घूमने लिए सुबह नौ दशमलव शून्य शून्य बजे से शाम पाँच दशमलव शून्य शून्य बजे तक खुला रहता है। भारतीय पर्यटकों के लिए तीस रुपये प्रति व्यक्ति, विदेशी पर्यटकों के लिए सत्तर रुपये प्रति व्यक्ति। यहाँ अगर आप कैमरा ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए पचास रुपये और वीडियो कैमरा के लिए एक सौ पचास रुपये की टिकट और लेना होगा।